हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी, मेरे YouTube channel Soni food style में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चीज़ी mayonnaise sandwich रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लीजिए। चीज़ी mayonnaise sandwich बनाने के लिए सबसे पहले हम बड़ा बाउल ले लेंगे। उसमें चार बड़े चम्मच मैंने यहाँ बारीक कटे हुए टमाटर लिए हैं। चार बड़े चम्मच ही मैंने यहाँ बारीक कट करके शिमला मिर्च ले ली है और चार बड़े चम्मच ही कद्दूकस किए हुए मैंने गाजर लिए हैं। आप यहाँ अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ कॉर्न्स लिए हैं, यानी मक्के के बीज, उसको उबाल के ले लिया है। चार से पाँच बड़े चम्मच मैंने यहाँ कद्दूकस करके पनीर ले लिया है। आप पनीर की जगह चीज़ भी ले सकते हैं। और ये शेजवान सॉस लिया है, करीब करीब मैंने एक चम्मच लिया है। अगर आपके पास शेजवान सॉस नहीं है तो कोई बात नहीं, आप टमाटो सॉस भी ले सकते हैं। और आपको अगर ये क्विकली बनाना है तो टमाटो सॉस में चिली फ्लेक्स, हर्ब्स और ऑरिगेनो मिलाकर आप ले सकते हैं। चार बड़े चम्मच मैंने यहाँ मेयोनीज़ लिया है, क्योंकि mayonnaise sandwich बना रहे हैं। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ले सकते हैं। चलिए इसको भी डाल लेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच यहाँ चाट मसाला, एक चौथाई छोटी चम्मच ही मैंने नमक लिया है। नमक आप स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच यहाँ काला नमक लिया है, आधी छोटी चम्मच ऑरिगेनो, एक छोटी चम्मच यहाँ चिली फ्लेक्स लिया है। चिली फ्लेक्स नहीं है आपके पास तो कोई बात नहीं, आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। चलिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो कोई बात नहीं, इसके बगैर भी ये बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। यहाँ आपके पास अगर आपको जो भी सब्जियाँ पसंद है आप वो डाल सकते हैं। मैंने इसको अच्छे से तैयार कर लिया है। अब हम ब्रेड ले लेंगे और ब्रेड के एक तरफ हम हरी चटनी लगाएंगे। हरी चटनी एक तरफ अच्छे से लगा लेंगे। ये मैंने धनिया, पुदीना, हरी मिर्च और थोड़ी सी लहसुन की कलियां और अदरक के टुकड़ा डालकर मैंने इसको तैयार कर लिया है। अभी इस पर जो हमने मिक्सचर बनाया है उसको हम अच्छे से फैला देंगे, करीब करीब दो से तीन चम्मच। अब यहाँ मैंने चीज़ स्लाइस लिया है।
इसको रख देंगे। अब दूसरी तरफ एक और ब्रेड लेके उसके एक तरफ हम शेजवान सॉस लगा लेंगे या आप टोमेटो सॉस भी लगा सकते हैं। और इसको अच्छे से दबाकर ऐसे सैंडविच तैयार कर लेंगे। सारे सैंडविच हम ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए मैंने बनाकर तैयार कर लिया, अब इनको सेक लेंगे। यहाँ मैंने तवे पर एक चम्मच घी डाल दिया है। आप घी की जगह बटर ले सकते हैं या ऑयल भी ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो आप वो ले लीजिए। और अब हम सैंडविच रखकर अच्छे से दोनों तरफ से इसको अच्छे से सेक लेंगे। और गैस की फ्लेम को लो ही रखना है। लो फ्लेम पर अगर हम इसको सेक लेंगे तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। ऊपर की तरफ भी हम घी डाल देते हैं क्योंकि दोनों तरफ से हमें इसको सेकना है और दोनों तरफ से हम पलट कर सेक लेंगे। चलिए इसको पलट लेते हैं। देखिए कलर बहुत ही प्यारा आया है। ऐसे ही हम पलट पलट के इसको सेक लेंगे और गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे। इनको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है, क्योंकि खूब सारा इसमें पनीर है, चीज़ है, मेयोनीज़ है और सब्जियां हैं जो बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी हैं। चलिए ये अच्छे से सिक चुका है। अब इसको प्लेट में हम निकाल लेंगे। देखिए कलर भी बहुत ही प्यारा आया है और दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी बन गया है। चलिए मैं इसको काट के दिखाती हूँ आपको। फ्रेंड्स ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये कैसी लगी। वाह, देखिए कितना सारा इसमें चीज़ है, पनीर है, मेयोनीज़ है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो चलिए आप भी अपने बच्चों के लिए बनाइए, बहुत ही हेल्दी हैं, बहुत ही ये टेस्टी हैं। आप भी बनाइए, खाइए और बताइए मुझे आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले ही पहुंच जाए। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye friends, thanks for watching.